नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए video में। तो फ्रेंड्स, मेरे हाथ में ये है beatxp का marv neo smart watch और आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप beatxp smart watch का टाइम और date kaise सही कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर टाइम को आप 12 hours में करना चाहते हैं या फिर 24 hours में करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, video को last Tak jarur देखिएगा और video पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ, देखिए अभी मेरे फोन में सात बज के अट्ठाईस मिनट हो रहा है, लेकिन स्मार्ट वॉच में दो बज रहा है, तो टाइम इसका खराब है। टाइम सही करने के लिए जो फंक्शन है फ्रेंड्स स्मार्ट वॉच में आपको नहीं मिलता है, कोई ऐसा फीचर नहीं है जहां से आप टाइम को सही कर सके स्मार्ट वॉच में, ठीक है। तो टाइम सही करने के लिए फ्रेंड्स इसको ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही फ्रेंड्स हम ऐप से कनेक्ट करेंगे तो टाइम और date इसका अपने आप सही हो जाएगा। उसके बाद आप सारे Features का यूज कर पाएंगे, जैसे यहाँ पे फोटो लगाना हो गया, कॉन्टेक्ट सेव करना हो गया, कॉल नोटिफिकेशन, सब कुछ यहाँ पे आप कर पाएंगे कनेक्ट करने के बाद, ठीक है। तो सबसे पहले हमको ऐप से ही कनेक्ट करना पड़ेगा टाइम और date सही करने के लिए। तो फ्रेंड्स ऐप को डाउनलोड करने के लिए स्मार्ट वॉच में आपको क्यूआर कोड मिल जाता है, लेकिन वो क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बोलता है कि आप ईमेल आईडी डालिए और मोबाइल नंबर डालिए, तभी यहाँ पे आप जो है ऐप को डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो फालतू में फ्रेंड्स ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देने की हमें कोई जरूरत नहीं है। हो सकता है फ्रेंड्स हम मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे दें तो हमें बार बार मैसेज करें या फिर, अ, मेल करें, तो ये अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स ऐप को डाउनलोड करते हैं और उसको कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपना फोन आप ले लीजिए। फोन लेने के बाद सिंपली आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च बार में dafit लिखना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो beatxp का स्मार्ट वॉच है वो dafit app से ही कनेक्ट होता है। तो हमको यहाँ पे dafit search कर लेना है, ठीक है। जैसे आप dafit search कीजिएगा तो ये वाली ऐप देख लीजिए, 4.1 की रेटिंग है। ये वाली ऐप आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है, अपने फोन में। तो मैंने इसको पहले से इंस्टॉल करके रखा है, तो सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। पहले से इंस्टॉल करके रखा है ताकि video बनाने में आसानी हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम सिंपली इसको ओपन करेंगे। तो चलिए ओपन पे क्लिक करते हैं। ओपन पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे छोटा सा प्रोफाइल सेटअप आपको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बोल रहे हैं जेंडर आप सिलेक्ट कर लीजिए, मेल है फीमेल है, डेट ऑफ बर्थ अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, हाइट और वेट, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पे हाइट में थोड़ा सा करेक्शन करना चाहेंगे, हाँ, एक सत्तर मेरी हाइट है तो एक सत्तर हमने कर लिया, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। उसके बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप डन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे नोटिफिकेशन के लिए बोलेगा, तो इसको हम डन अलाउ करेंगे, क्योंकि अलाउ कर देंगे तो ऊपर पॉपअप शो करता रहेगा तो अच्छा नहीं लगता है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक करने के बाद टूट एक्टिविटी आपकी शो करेगी, जैसे हार्ट रेट मॉनिटरिंग हो गया, स्लीप मॉनिटरिंग हो गया, स्टेप्स हो गए। जब कनेक्ट करने के बाद सब कुछ यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे आप जो है लोकेशन को ऑन कर दीजिएगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे वॉकिंग रनिंग जो भी करेंगे, कितना किलोमीटर आपने वॉकिंग की है या फिर रनिंग की है, साइकिलिंग की है, सब कुछ यहाँ पे बताएगा लोकेशन के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड ए डिवाइस, यानी कि आप फ्रेंड्स अपने स्मार्ट वॉच को यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। उसके बाद सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे नोटिफिकेशन हो गया, अलार्म हो गया, अदर्स में बहुत सारे सेटिंग्स है, मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको प्रोफाइल सेटअप में कोई चेंजेस करना है तो कर सकते हैं, गोल यहाँ से सेट कर सकते हैं अपना, यहाँ पे गूगल फिट से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो गूगल फिट से कनेक्ट करना अगर चाहते हैं आप तो हमें बताइएगा, मैं अगले video में बता दूंगा कि कैसे आपको कनेक्ट करना है। तो हमें फ्रेंड्स सबसे पहले कनेक्ट करना है अपने स्मार्ट वॉच को, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऐड ए डिवाइस पे हम सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपको बोलेगा कि निर्भर डिवाइस को ऑन कर दीजिए, अलाउ कर दीजिए, तो हम यहाँ से इसको अलाउ कर देंगे। और ब्लूटूथ को भी अलाउ करने के लिए बोल रहा है तो इसको भी अलाउ कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे बोला है लोकेशन का जो सर्विस आपने ऑन किया है, लेकिन लोकेशन तो ऑन नहीं किया है, इनेबल करना पड़ेगा। तो लोकेशन को यहाँ से इनेबल कर देते हैं। करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद देखिए यहाँ पे सर्चिंग हमारी स्टार्ट हो गई है और यहाँ पे बोल रहा है marv neo smart watch हमारा जो सर्च में आ गया है यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो सिंपली हम इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि अगर आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन अपने फोन में रखे हैं, कोई एंटीवायरस रखे हैं, तो ये ये प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे यहाँ पे ब्लूटूथ बार बार डिस्कनेक्ट होगा, यहाँ पे आपको फीचर लिमिटेड मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे फोन कॉल्स में दिक्कत आ सकती है, नोटिफिकेशन आपका पुश हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये, ये दिक्कत आ सकती है आपको अगर आप एंटीवायरस कोई ऐप अपने फ़ोन में रखे हैं तब। अगर रखे हैं तो टू सेट पे क्लिक करके और आप चेक कर सकते हैं, उसको सही कर सकते हैं। नहीं रखे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने नहीं रखा है तो ये हमारे साथ ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए फ्रेंड्स हमारा जो स्मार्ट वॉच है वो कनेक्ट हो भी गया है, अभी वाइब्रेट किया है थोड़ा सा, और यहाँ पे इसकी टाइम अपने आप सही हो गई है, ठीक है फ्रेंड्स। हमें यहाँ पे ये सारी सेटिंग्स पूरी करनी है। तो हमारे फोन में कोई एंटीवायरस नहीं है तो हम यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है कि आपने चेक कर लिया है गाइडलाइंस के अनुसार, तो यहाँ पे कंटिन्यू कर लीजिए कि आपके फोन में एंटीवायरस नहीं है, तो हम यहाँ पे कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे कनेक्टेड शो कर रहा है और 96% जो हमारी चार्ज है बैटरी स्मार्ट वॉच की वो यहाँ पे शो कर रही है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से वॉलपेपर को चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे अपना फोटो लगा सकते हैं, यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक्सेस आपको मिल जाता है तो सबको ऑन कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी डेडिकेटेड video बना चुका हूँ, सारे सेटिंग्स सारे Features उस video में कवर किए हैं। तो video का लिंक आई बटन पे मिल जाएगा ऊपर या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप देख सकते हैं और सारी सेटिंग्स का लाभ उठा सकते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आज की जो हमारी टॉपिक थी फ्रेंड्स कि आप टाइम को कैसे सही कर सकते हैं, तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी, टाइम और डेट आपका सही हो गया होगा, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपको टाइम 12 hours में करना है तो यहाँ पे अदर्स पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए अभी 12 hours में ही है। अगर आपका 24 hours में रहेगा यहाँ से तो यहाँ पे शो करेगा 24 hours, ठीक है। तो यहाँ से फिर आप 12 hours पे करके और डन पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपका 12 hours में हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो video का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस video में मैंने सारी टॉपिक पे बात की है, हेल्थ रिलेटेड टॉपिक पे भी मैंने यहाँ पे बात की है कि आप कैसे हार्ट रेट मॉनिटरिंग कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स ये video आपको पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई तो video को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं फ्रेंड्स आप। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।